नवस्कार दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कोरोना महामारी से कैसे बचें खतरनाक बुखार से कैसे बचें वस आप वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी आप से गुजारिस है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को पूरा जरूर देखना दोस्तों इस समय पूरी दुनिया परेसान है बीमारी से इस बीमारी से वचने के मैं आपको तरीका बताऊंगा फिलाल स्टा तरीका बता रहा हूं, फिलाल में कोई ढॉक्टर नहीं हूं, लेकिन फिर भी मैं जो जानकारे दूंगा, आपको वहत महतफ़ूर जानकारे दे रहा हूं. सबसे पहले अगर आपको कोरोना से वचना है, तो आपको बुखार से वचना होगा. अब वो खार से आप तभी बचेंगे चाहें आप गाओं के हैं या सहर के हैं कोई भी नेचरली ठंडी चीज है वो तो आफ खाएं लेकिन IDVCL ठंडी चीज का बिल्कुल प्रियोग ना करें ठंडी चीज बिल्कुल ना खाएं IDVCL वह चीज ठंडी होती हैं जैसे कि फिरिज में रखी गई चीज IDVCL होती है कोई भी चीज अगर आप खा रहे हैं तो फिरिज में रख कर ना खाएं मतलब आपको अपना जिसम जो है ठंडी जगे से ठंडी चीज खाने से वचाना है कहने का मतलब यह है अगर आप सुबह को घूमने जाते हैं तो घूमना दुपहर में भी जाएं क्योंकि आपके सरीर को धूप की सक्त जरूरत है जो लोग AC में रहते हैं हमेशा कमरे में रहते हैं पंका चला के रहते हैं तो भाई आप इस पे जड़ा थोड़ा परहेज करें अगर आपको बुखार से बचेंगे तब ही आप कोराना से वच सकते हैं इस समय पूरी दुनिया में जितने भी अमीर लोग हैं पैसे बारे लोग हैं नेता अवी नेता उनी को कोराना नहीं हो रहा है बलके सबी लोगों को कोराना हो रहा है जो ठंडी चीज का इस्तमाल कर रहे हैं मेरे कहने का मतलब है कि आप कोई भी ठंडी चीज बिल्कुल ना खाने पानी भी ठंडा ना पीएं अगर आपको प्यास लगी है तो फिरिज में पानी भर के ना रखें और ना ही फिरिज के पानी का यूज़ करें अगर आपको प्यास लगी है तो आप सरकारी जो नल होते हैं हैंड पंप होते हैं या अपने घर में नल है उसका ही पानी पिए या फिर गरम पानी करके उसको ठंडा करके पिए अगर आपको बुखार से बच गए तो समझ लीजी आप को रोना से वच सकते हैं और जो सरकार ने नियम लागू किया है जैसे की सामाजिक दूरी बनाए रखें मास्क का प्रियोग करें भीड़ वाड़ वारी जगए पे ना जाएं इसका भी आप जरूर ध्यान रखें सरकार ने जो भी नियम लागू किया है वो भी काफी अच्छा है फिलाल आप कोई भी सहर के हों गाओं के हैं कहीं के भी हों थंडी चीजें बिलकुल ना खायेगा और कुछ जो मार्केट में थंडी चीजें बिक रही हैं उसका भी परहेज करें और इस वीडियो को अपने यार द जो भी नियम लागू किया है उसका जरूर आप पालन करें सामाजिक दूरी बनाए रखें मास्क का प्रियोग करें और भीड भाड़ वाली जगए पे ना जाये घर से बाहर भी ना निकलें बिना काम के और आप अपनी छट पे भी घूम सकते हैं जब धूप हो क्योंकि सरी लिए बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद और आपसे गुजारिस यह है कि अगर आपको जरावी खासी है जो खाम है तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और घरेलू बात मैं आपको बता दूँ घर पे गरम पानी करके पिएं और जो काली लोंगे आती हैं उसक भी ना चलाएं थोड़ी गरमी अपने सरीर को जरूर दें बागे दोस्तों आपकी मरजी है मैंने जो भी आपको सला दी है एक के इनसानियत के नाती सला दी गई है फिलाल आप इसको जरूर सेर करें दूसरों की जान भी बचाएं अपनी जान भी बचाएं तो दोस्तों फि